नमस्कार एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल NCERT online पाठशाला में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लाए हैं आपके लिए करंट अफेयर जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं मैं उनको बता दूं कि जो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा आप उसको ज़रूर टैप कर दें और इसके बाद जो बेल आइकन दिखेगा आप उसको भी ज़रूर टैप कर दें, क्योंकि आपको इसी प्रकार की जो करंट अफेयर्स की वीडियोज़ हैं वह समय समय पर प्राप्त होती रहेंगी। उसके अलावा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए हम बहुत सारा कंटेंट इस वीडियो आप हमारे चैनल पर प्रोवाइड करवाते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं आज के करंट अफेयर की। तो पहला प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रहने वाले पवन साहा किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शन है क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन या फिर बॉल बास्केटबॉल। तो पवन साहा जो है वे हैं क्रिकेट से संबंधित। अभी हाल ही में इन्होंने जो अंडर 19 है इसमें सर्वाधिक जो दूसरा स्कोर है इन्होंने बनाया है। इन्होंने दो सौ बयासी रन बना करके जो अंडर 19 का सर्वाधिक दूसरे सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले ये खिलाड़ी बन गए हैं पवन साहा। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने फेसबुक डाटा लीक की प्रमुख आरोपी कंपनी कैम्ब्रिज एनालिटिका की जांच किस एजेंसी को सौंपी है? तो दोस्तों ये जो है यह जांच सौंपी गई है सीबीआई को, ठीक है। और इसके बारे में हम आपको थोड़ा बता दें कि कैम्ब्रिज एनालिटिका क्या है और ये जो आरोप था ये क्या था। तो इसमें ये अभी हुआ क्या है कि कैम्ब्रिज एनालिटिका जो है कि अमेरिका की एक कंपनी है, इस पर आरोप है कि इन्होंने क्या किया है, फेसबुक से डाटा को लेकर के, जिसमें कि लोगों की जो कमेंट्स होते हैं, लोगों की जो फीलिंग्स होती हैं, इस तरह की जो लोग अब पोस्ट करते हैं तो उनको एना, एनालिसिस करके उन्होंने क्या किया है, लोगों के मानसिकता के साथ खिलवाड़ किया है। और उसके बाद जो ये भी आरोप है इन पर कि जो अमेरिका के जो चुनाव हुए थे उसमें जो डोनाल्ड ट्रंप की जो जीत हुई थी वह इसी रीज़न की वजह से हुई थी। और इस पर बहुत सारे आरोप हैं क्योंकि इन्होंने फेसबुक के डाटा को लीक करके वहाँ पर उस तरह से सोशल मीडिया के हिसाब से वहाँ पर उनको वोटर्स को लुभाया था। तो यहाँ पर हमारे देश में भी इस तरह का एक बोला गया है केंद्र सरकार के द्वारा कि जो फेसबुक की डाटा की जो लीकिंग है वहाँ पर हमारे देश में भी इसका हो, हो सकता है, असर हो सकता है। तो इसकी जांच के लिए इस कैमरा जो कैम्ब्रिज एनालिटिका है इसकी जांच के लिए सीबीआई को यहाँ पर काम सौंपा गया है। ठीक है दोस्तों, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं इनके बारे में। तो जो आपका यहाँ पर सीबीआई है, जो इसके निदेशक हैं वे हैं आलोक वर्मा, ये पॉइंट्स नोट कर लीजिए। और जो आपके एनआईए है उसके जो निदेशक हैं वे हैं वाईसी, आपके वाईसी मोदी। और फिर जो आपकी आईबी है, आईबी जो इंटर क्या है इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो है, उसके जो निदेशक हैं वे हैं राजीव जैन। और आपका रॉ जो है उसके निदेशक हैं, जो उसके चीफ हैं वे हैं अनिल धस्माना। ठीक है दोस्तों, तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब आगे बात करते हैं किस राज्य में किस राज्य में अपनी स्वास्थ्य बीमा संबंधित योजना को आयुष्मान भारत के साथ सम्मिलित करने का फैसला किया है? ठीक है, तो यह कौन सा राज्य है जिसने कि अपनी जो स्वास्थ्य बीमा योजना है उसको आयुष्मान भारत योजना के साथ मिलाया है? तो वह है मेघालय। ठीक है, मेघालय की राजधानी है शिलोंग, आप जानते हैं। और यह जो शिलोंग है इसको जो सौवीं स्मार्ट सिटी के नाम यहाँ पर इसके लिए नाम इसका घोषित किया गया है कि सौवीं जो स्मार्ट सिटी है वह आपकी शिलोंग बनने जा रही है। अगला प्रश्न है, वैश्विक आशावादी सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पर जो एक ग्लोबल ऑप्टिमाइज जो इंडेक्स होता है उसके अंतर्गत जो भारत को मिला है यहाँ पर छठवां स्थान मिला है। ठीक है, अब इसमें होता क्या है कि इसमें जो पहले स्थान पर रहा है वह रहा है इंडोनेशिया। ठीक है दोस्तों, तो और इंडोनेशिया की अगर बात की जाए तो इंडोनेशिया का एक वो है ज्वालामुखी है, यहाँ पर जो फटे हैं अभी अभी वे हैं माउंट अगुंग और माउंट मरापी। ठीक है दोस्तों, ये आपको पॉइंट्स कुछ याद रखने हैं। आपके लिए एक छोटा सा प्रश्न मैं रख देता हूँ कि जो दुनिया का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है ओजस डेल सालाडो, तो यह जो है इस पर कौन से भारतीय थे जिन्होंने कि अभी अभी इस पर हाल ही में पर्वतारोहण किया है? तो आपको इसका जो आंसर है वह देना है हमारे कमेंट बॉक्स में। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2018 के रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की घोषणा हुई है, तो हमारे देश के किस व्यक्ति को इसके लिए चुना गया है? ठीक है दोस्तों, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार आप जानते ही हैं, यह एशिया का नोबेल भी इसको कहा जाता है और इसकी शुरुआत हुई थी 1958 से। तो इसमें अभी 2018 में इसकी लिस्ट जारी की गई है, तो इसमें भारतीय कौन से भारतीय हैं जिनको शामिल किया गया है और जिनको यह पुरस्कार मिलेगा? ऑप्शन है भरत आडवाणी, सोनम वांगचुक, उपयुक्त उपयुक्त दोनों या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पर ये दोनों के दोनों लोग हैं, भरत आडवाणी और सोनम वांगचुक, इन दोनों को 2018 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, यह जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार होता है वह जो फिलीपीन के राष्ट्रपति हैं, ठीक है, राष्ट्रपति थे रेमन मैग्सेसे, उनके उनकी याद में यह दिया जाता है। अब हम बात करते हैं भरत आडवाणी जी की, तो ये है, ये मानसिक रोगों के लिए इन्होंने बहुत काम किया है, इसके लिए उनको दिया जा रहा है रेमन मैग्सेसे। और सोमन सोनम वांगचुक, शायद आपने नाम ना सुना हो लेकिन आपने थ्री इडियट मूवी जरूर देखी होगी। तो जो थ्री इडियट मूवी थी उसमें जो आमिर खान का आमिर खान ने जो किरदार निभाया था वह इनका ही निभाया था, सोनम वांगचुक का। ठीक है, तो अभी इन्होंने क्या किया है, अब यहाँ पर वो है क्योंकि आपने एंडिंग जो थ्री इडियट मूवी की देखी होगी तो वह एक ऐसी जगह पर है जहाँ पर इन्होंने क्या किया है कि वहाँ पर वो साइंस से रिलेटेड बहुत बहुत सारे काम करते हैं, उस मूवी में भी किया था। तो इसमें अभी इन्होंने हाल ही में एक ऐसा वो कुछ ऐसा बर्फ़ का ऐसा कुछ आर्टिफिशियल बनाया है जिससे कि क्या होता है, सिक्किम में शायद हैं वो, तो सिक्किम में उन्होंने बर्फ़ के कुछ ऐसे पिरामिड्स बनाए हैं जिनसे कि क्या होता है इन लोगों को वहाँ पर साल भर पानी की क्या होती है वहाँ पर पानी मिल जाता है। तो बर्फ़ के आर्टिफिशियल उन्होंने कुछ इस तरह से वहाँ पर डिज़ाइन किया है और इससे क्या हो गया है, जो वहाँ पर की बहुत सारी बंजर भूमि थी उसको खेती के लिए पानी मिल पा रहा है। तो इस इस प्रकार की बहुत सारी वैज्ञानिक उपलब्धियों के लिए उनको मिला है 2018 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। नाम है सोनम वांगचुक। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान के आम चुनाव में इनमें से कौन सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बनकर उभरी है? ठीक है दोस्तों, अभी आपने हाल ही में सुना है जो पाकिस्तान में आम चुनाव हुए थे, तो यहाँ पर जो पार्टी जीती है वह है पाकिस्तान तहरीर ए इंसाफ, ठीक है, जो इसके नेता थे इमरान खान, ठीक है, जो कि पूर्व क्रिकेटर भी हैं, तो उनको यहाँ पर प्रधानमंत्री की, प्रधानमंत्री बनाने की यहाँ पर घोषणा की गई है। ठीक है, तो अब पाकिस्तान के जो नए प्रधानमंत्री होंगे वे होंगे इमरान खान, जो कि पूर्व क्रिकेटर थे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो पाकिस्तान चुनाव में जो जनरल सीट पर एक चुनाव जीतने वाले हैं पहले हिंदू नेता, वे हैं डॉक्टर महेश कुमार मालानी। तो आपको ये चीज़ भी याद रखनी है, ठीक है। और कौन सी पार्टी जीती है? वो जीती है पीटीआई, पाकिस्तान तहरीर ए इंसाफ पार्टी। अगले प्रश्न पर आते हैं, अठारहवां UNICEF international children film festival 2018 का आयोजन किस शहर में हुआ है? तो यह यूनिसेफ जो होता है यह बच्चों के लिए काम करता है और यह फिल्म फेस्टिवल है। तो जो इसका, इसका जो मुख्यालय है वह है आपके न्यूयॉर्क में, जहां पर कि आपके जो यूएन है उसका भी मुख्यालय है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर जो इसके जो वो हैं निदेशक हैं वे हैं हेनरिएटा फोर। ठीक है, ये बच्चों के लिए यह संस्था काम करती है यूनिसेफ, अगर इसके बारे में जाने तो। और इसका अभी 2018 में इसका फेस्टिवल हो रहा है, तो इसका आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो इस शहर, इस का आयोजन किया जा रहा है बंगलुरु शहर में। ठीक है दोस्तों, तो बेंगलुरु में इसका आयोजन किया जा रहा है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार किस ग्रह पर जमीन के नीचे 20 किलोमीटर लंबी झील होने का अनुमान लगाया गया है? तो जमीन के नीचे 20 किलोमीटर लंबी झील का अनुमान लगाया जा रहा है मंगल ग्रह पर। ठीक है, कहा जा रहा है कि मंगल ग्रह पर जमीन के नीचे है 20 किलोमीटर लंबी झील। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में एक अनो-, अनोखा ब्लड ग्रुप पीपी नल फेनोटाइप का पता लगाया गया है? तो यह किस राज्य से रिलेटेड है? ठीक है, भारत का अभी और सबसे रेयर केस है कि भारत में यह पहली बार हुआ है। तो डॉक्टर्स ये कहते हैं कि यहाँ पर इंडिया में यह पहला केस है कि जिसमें यह एक पहले एक व्यक्ति पर जो कि है आपके कर्नाटक राज्य का, तो कर्नाटक राज्य के एक हॉस्पिटल में एक व्यक्ति की जांच की गई ब्लड की, तो उनके ब्लड में पीपी नल फेनोटाइप का एक ब्लड ग्रुप है उसका पता लगाया गया है। अंतिम प्रश्न आज का है, हाल ही में खबरों में रही पंबन जल संधि के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है दोस्तों, ऑप्शन है यह संधि श्रीलंका और भारत के बीच है। ठीक है, तो यह ऑप्शन बिल्कुल सही है। हम सच में यह जो भारत है और श्रीलंका है तो इनके बीच में यह पंबन जल संधि है। और हाल ही में सरकार ने इस पर आठ लाइन पुल के निर्माण को मंजूरी दे दी है, तो इसके बीच में अब एक पुल बनेगा, वह आठ लाइन का पुल होगा, तो वह भी बिल्कुल सही है। और इसकी जो कुल लागत होगी वह होगी 1250 करोड़ रुपए, तो यह भी बिल्कुल सही है। और इसका उद्देश्य होगा जो रामेश्वरम द्वीप है उसको मुख्य भूमि से जोड़ना। ठीक है, तो ऑप्शन डी भी बिल्कुल सही है। तो इसका जो आंसर होगा वह होगा डी, यानी कि उपरोक्त सभी इसमें सही होंगे पंबन द्वीप से रिलेटेड। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आज के हमारे करंट अफेयर और जो हमारा डेली एमसीक्यू जो होंगे वे आपको दूसरे वीडियो में प्रोवाइड करवाए जाएंगे, तो आप वीडियो को उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।